हेलो दोस्तों, आज हम लंच में बनाएँगे राजमा चावल और वो भी बहुत ही आसान तरीके से बनेगा। तो राजमा को मैंने ओवरनाइट सोक होने के लिए रख दिया था, फिर सुबह उसमें बहुत अच्छे से पानी डालकर वॉश करना है। उसके बाद इसमें हम पानी ऐड करेंगे, थोड़े से मसाले डालेंगे, थोड़ा सा हल्दी पाउडर और थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे, फिर थोड़ा सा नमक डालेंगे। यहाँ पर ज़्यादा मसाले हमें नहीं ऐड कर रहे हैं। अब बस इतने मसाले डालने के बाद ढक्कन लगाकर इसको चार पाँच सीटी आने तक पकने देंगे। तो चलिए गैस पे रख देते हैं, जब तक सीटी आ रही है तब तक हम मसाला रेडी कर लेते हैं। तो ये देखिए, ग्रेवी को बनाकर रेडी कर लेंगे। थोड़ा सा टमाटर और प्याज, लहसुन, अदरक ले लिया है, तो आप टमाटर टोटली स्किप कर सकते हैं। और इस तरीके से थोड़ी प्याज ज़्यादा ले लें। अच्छे से इसको हम जार में डालकर इसे ग्राइंड कर लेंगे। थोड़ा सा पानी डाल देंगे ताकि अच्छे से ये ग्राइंड हो जाए। तो ये देखिए, हमारा जो मिक्सचर अच्छे से ग्राइंड हो चुका है। अब इसको हम एक बाउल में डालकर रख देंगे साइड पे। तो चलिए, अब मिक्सचर हमारा बन चुका है। अब हम राइस बना लेते हैं। तो राइस को मैंने अच्छे से वॉश कर लिया था, इसमें पानी डाल देंगे। तो मैं प्लेन राइस ही बना रही हूँ और इसमें थोड़ा सा घी डाल देंगे। इससे क्या होगा कि हमारे जो चावल हैं बहुत खिले खिले बनेंगे और बहुत ही टेस्टी लगते हैं खाने में इस तरीके से। तो बस ढक्कन लगाकर हम इसको पकने देंगे। तो जब तक चावल पक रहा है तो चलिए राजमा को चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए, राजमा भी हमारा बहुत अच्छे से सॉफ्टली पक चुका है। तो इस तरीके से अच्छे से पक जाए तब तक हमें इसमें सीटी लगानी है। और ये देखिए, बहुत सॉफ्ट हो चुके हैं। इसी तरीके से पकाना है। अगर थोड़ा बहुत रह जाता है तो एक दो सीटी आप एक्स्ट्रा और लगा सकते हैं। तो चलिए, तो पक चुका है, इसका मसाला रेडी कर लेते हैं। एक पैन ले लेंगे, इसमें थोड़ा सा तेल डाल देंगे। अब जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा, इसमें खड़े मसाले, जीरा, तेज़पत्ता, लौंग, इलायची, जो भी हो अवेलेबल, थोड़े बहुत आप इसमें डाल देंगे। इससे काफ़ी अच्छा फ्लेवर आता है। तो बस जैसे ही खड़े मसाले पक जाएँगे तो फिर इसमें ऐड करेंगे हम जो हमने टमाटर, प्याज, लहसुन, अदरक का पेस्ट बनाया था, इसको हम डाल देंगे। और इसको डालने के बाद हम बहुत अच्छे से इसको मिक्स करेंगे ताकि सारा मसाला आपस में मिक्स हो जाए। तो ये देखिए, इस तरीके से मिक्स कर लेंगे और फिर इसमें हम सारे मसाले ऐड करेंगे। और ज़्यादा कुछ नहीं ऐड करेंगे, जो हमारे घर में होते हैं नॉर्मली वही मसाले डालेंगे। थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल देंगे और थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे। फिर इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा धनिया पाउडर। तो मसाले आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं, आप जितना भी खाना पसंद करते हैं। फिर इसमें हम ऐड करेंगे थोड़ा सा गरम मसाला और फिर इसमें डालेंगे खटास के लिए थोड़ा सा अमचूर का पाउडर, क्योंकि टमाटर हमने एक बहुत ही छोटा सा डाला था तो अमचूर का पाउडर इसमें हम ऐड करेंगे। फिर इसमें नमक डाल देंगे। बस सारे मसाले डाल दिए हैं। तो आप चाहो तो अगर आपके पास राजमा मसाला है तो आप उसे भी ऐड कर सकते हो, पर उसके बिना भी राजमा बहुत ही टेस्टी बनता है। तो ये देखिए, मसाले सारे डल चुके हैं। इसको बहुत अच्छे से ऑयल रिलीज़ होने तक हमें इसे भुनना है।
तो साइड इसका मतलब साइड से ऑयल छोड़ दे, तब तक मसाला हमें भूनना है। और ये देखिए मसाला भून रहा है, तब तक हमारा ये राइस भी बनकर रेडी हो चुका है। तो ये देखिए राजमा के साथ खाने के लिए चावल हमारा बनकर अच्छे से रेडी है। अब इतनी देर में ही हमारा ये राजमा भी बनकर रेडी हो जाएगा। तो बहुत जल्दी हमारा जो लंच है बनकर रेडी हो जाता है। मॉर्निंग में आप इसे बना सकते हो आराम से। तो ये देखिए इसने ऑयल भी रिलीज़ कर दिया है। तो हमारा जो मसाला है ना बहुत अच्छे से भुन चुका है। तो जो ये हमारा राजमा बन चुका था, कुकर में ही हम इस मसाले को डालेंगे, क्योंकि हमें इसमें एक दो सीटी और लगानी है, जिससे क्या होगा कि जो मसाले आपस में बहुत अच्छे से मिक्स होंगे और हमारा जो राजमा है बहुत ही अच्छा सॉफ्ट सा बनकर रेडी होगा। तो ये देखिए अच्छे से मिक्स कर दिया है और बहुत अच्छे से पैन को हम पानी डालकर सारा मसाला निकाल देंगे और इस तरीके से इसे मिक्स करेंगे। तो आपको जितनी भी ग्रेवी रखनी है उस हिसाब से इसमें हम पानी ऐड कर लेंगे। तो थोड़ा सा पानी डालेंगे, मतलब जितना ग्रेवी खाना पसंद करते हैं उस हिसाब से इसमें पानी ऐड कर देंगे। तो बस इस तरीके से सारा कुछ रेडी हो गया। अब इसमें और कुछ हमें कुछ भी नहीं डालना है और इसमें सिर्फ दो सीटी लगानी है। तो जब तक सीटी लग रही है तब तक हम ब्रेकफास्ट के लिए सैंडविच बना लेते हैं। तो ये देखिए आज मैं चीज़ सैंडविच बनाने वाली हूँ, जो कि बहुत ही जल्दी बनकर रेडी हो जाता है। और इस तरीके से बना देंगे। जैसे कि इसमें मैंने टमाटर बिल्कुल भी ऐड नहीं करा है। और थोड़े से प्याज प्याज थोड़े से प्याज डाल दिए थे और कुकुम्बर डाल दिया था। तो देखिए घी लगाकर अच्छे से इसे सेक लेंगे। तो चीज़ स्लाइस डाला है तो इसे में बहुत ज़्यादा ओवर नहीं सेकेंगे। और इस तरीके से थोड़ा सा कलर आने तक हमें इसे सेक लेना है बस। और ये बहुत ही झटपट बन जाता है मॉर्निंग में सैंडविच। बच्चों को भी आप इसे लंच में दे सकते हैं, उन्हें बहुत ही पसंद आएगा। तो ये देखिए इस तरीके से हमारा ये सैंडविच बनकर रेडी है ब्रेकफास्ट के लिए। तो चलिए अब देख लेते हैं हमारा राजमा। ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है। तो इसमें मैंने दो सीटी लगाई थी और ये बहुत ही अच्छे से सॉफ्टली पक चुके हैं। तो ये देखिए बहुत ही कम सामान में, कम मसाले में बनकर हमारा बहुत ही चटपटा सा राजमा बनकर रेडी हो जाता है। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करना। तो देखिए लंच हमारा सारा बनकर रेडी है। तो चलिए पैक कर लेते हैं। तो ये बच्चों का और हस्बैंड का लंच मैं दोनों पैक करने वाली हूँ। तो जैसे बच्चों को भी आज मैं राजमा ही दूँगी, तो राजमा तो सबका बहुत ही फेवरेट होता है, बच्चे बड़े सभी खा लेते हैं। तो इस तरीके से मैंने सारा लंच रेडी कर दिया है। तो ये देखिए थोड़ा सा मैंने अचार रख दिया था हस्बैंड के लंच में। और इस तरीके से आप चाहो तो फ्रूट्स भी अलग से दे सकते हो। और ये बहुत ही सिंपल सा झटपट सा बनने वाला लंच रेडी है। तो आप भी दोस्तों कमेंट्स करके ज़रूर बताना कि आपने लंच में क्या बनाया। और इस तरीके से आपको मेरी वीडियो से काफ़ी हेल्प मिल सकती है, क्योंकि मैं बच्चों का हस्बैंड का दोनों का लंच रेडी करती हूँ। तो इससे आपको सोचना नहीं पड़ेगा डेली क्या बनाना है, आपको मेरी वीडियो से काफ़ी हेल्प मिल सकती है। तो वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फिर मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, टेक केयर।